जय हिंद, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से top ten daily current affairs series में। आज 24 अप्रैल है और आज भी हम रोज़ की तरह दस सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तो इससे पहले पहले क्वेश्चन पर चलें, हम देख लेते हैं कि जो वीडियो के लास्ट में पूछा गया प्रश्न था, जो लास्ट क्वेश्चन वीडियो में था, क्या था क्वेश्चन कि कौन सा राज्य विदेशी निवासियों का रजिस्टर तैयार करने के लिए एक समिति बनाने जा रहा है। तो ऑप्शन थे मेघालय, त्रिपुरा, नागालैंड, असम। तो इसका आंसर काफ़ी अच्छा दिया लोगों ने, नागालैंड इसका आंसर दिया है, बहुत खूब, नागालैंड इसका आंसर होगा। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के आज के अपने पहले प्रश्न पर। तो पहला प्रश्न है कि ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स किसके द्वारा जारी की जाती है। तो ऑप्शन है विश्व आर्थिक फोरम, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा संगठन, विश्व बैंक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा विश्व आर्थिक फोरम। तो विश्व आर्थिक फोरम ने अभी हाल ही में ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स जारी किया है। इसने इसमें सूचकांक में या कहा जाए इस इंडेक्स में पहले स्थान पर स्वीडन रहा है और इसके बाद नॉर्वे और डेनमार्क का स्थान आया है। इस सूचकांक में भारत का स्थान सत्तासीवा रहा है। कौन सा स्थान रहा है? सत्तासीवा स्थान रहा है। और ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स दो हज़ार एक सौ पंद्रह देशों को पर्यावरणीय स्थिरता, आर्थिक विकास, ऊर्जा सुरक्षा जैसे तीन आयामों में उसके प्रदर्शन के लिए एक आधारभूत मूल्यांकन के आधार पर यह सूचकांक जारी करता है। यानी किस किस के आधार पर सूचकांक जारी होता है कि पर्यावरणीय स्थिरता कितनी है उस देश में, आर्थिक विकास कितना है और ऊर्जा के लेकर जो सुरक्षा जैसे मुद्दे हैं वो किस प्रकार से बने हुए हैं। तो इन तीन आयामों के प्रदर्शन के आधार पर यह मूल्यांकन किया जाता है। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अगले और इससे अगले प्रश्न पर चलने से पहले ये देख लेते हैं कि विश्व आर्थिक मंच द्वारा प्रकाशित की जाने वाली जो अन्य रिपोर्ट है वो कौन-कौन सी हैं। एक तो ग्लोबल, ग्लोबल रिस्क है, कौन-कौन सी रिपोर्ट है? पहला कि global risk report, forecasting effective energy transition report, social mobility index, global gender gap report, global competitiveness report. तो ये रिपोर्ट जारी की जा चुकी हैं दोनों। इसको अभी मैंने आप लोगों को current affairs में भी कई बार डिस्कस किया है। तो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट कौन जारी करता है? विश्व आर्थिक मंच जारी करता है। ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है। Global risk report, forecast fostering effective energy transition report, social mobility index. तो ये सारे रिपोर्ट जो है कौन जारी करता है? विश्व आर्थिक मंच जारी करता है। तो ये आप लोग नोट डाउन जरूर कीजिएगा। चलते हैं वीडियो के अब दूसरे प्रश्न पर। तो हाल ही में वैश्विक ऊर्जा समीक्षा रिपोर्ट किसने जारी की? तो वैश्विक ऊर्जा समीक्षा रिपोर्ट किसने जारी की? अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी, विश्व आर्थिक फोरम, विश्व ऊर्जा आपूर्ति संगठन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा विश्व ऊर्जा एजेंसी। तो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने अभी हाल ही में ग्लोबल एनर्जी रिव्यू रिपोर्ट यानी कि विश्व वैश्विक ऊर्जा समीक्षा रिपोर्ट जारी की है और इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन 2019 में दर्ज किए गए स्तर की तुलना में एक दशमलव चार प्रतिशत अधिक है। और नवीनीकरण स्रोत से यानी कि जो रिन्यूएबल एनर्जी है, रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं, उससे बिजली उत्पादन में वृद्धि की तुलना में कोयले से चलने वाली बिजली का उत्पादन जो है वो तीन गुना अधिक होगा भविष्य में अभी, यानी कि कोयले का उत्पाद, कोयले से बिजली का उत्पादन करने में जो है भारत की जो एक वृद्धि है वो तीन गुना अधिक दर्ज की जाने वाली है और इसके अलावा विश्व स्तर में भी यही प्रतिक्रिया देखने को मिलेगी। तो अगला प्रश्न है हमारा कि विश्व पुस्तक दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन है 22 अप्रैल, 23 अप्रैल, 24 अप्रैल या 25 अप्रैल। तो इसका आंसर होगा 23 अप्रैल को। तो हर साल 23 अप्रैल को विश्व पुस्तक दिवस और कॉपीराइट दिवस मनाया जाता है। इसका आयोजन संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन के द्वारा किया जाता है, यानी कि यूनेस्को के द्वारा इसका आयोजन किया जाता है। तो विश्व पुस्तक दिवस उन्नीस सौ पचानवे से मनाया जा रहा है। लेखक मिगुएल डी सर्वेंटीज की पुण्यतिथि पर विश्व पुस्तक दिवस मनाने का विचार जो है एक लेखक विसेंट क्लेवेल एंड्रेस द्वारा दिया गया था। इसके अलावा 23 अप्रैल को ही विश्व अंग्रेजी भाषा दिवस भी मनाया जाता है। वो शेक्सपियर के जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है, क्योंकि 23 अप्रैल को शेक्सपियर, विलियम शेक्सपियर जो कि एक अंग्रेजी भाषा के प्रसिद्ध साहित्यकार रहे हैं, उनके जन्म दिवस के अवसर पर भी मनाया जाता है। कौन सा? विश्व अंग्रेजी भाषा दिवस 23 अप्रैल को मनाया जाता है और विश्व पुस्तक दिवस भी 23 अप्रैल को मनाया जाता है। चलते हैं वीडियो के अगले और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न पर कि किस अंतरिक्ष एजेंसी ने कॉस्मिक रोज के आकार में ए आर पी दो सौ तिहत्तर आकाश गंगाओं का चित्र जारी किया? तो ऑप्शन है नासा, इसरो, जैक्सा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा नासा। तो नासा ने अभी हाल ही में आकाश गंगाओं ए आर पी के इंटरेक्शन की छवि को कॉस्मिक रोज के आकार में जारी किया है और इस छवि को नासा के हबल स्पेस टेलीस्कोप के आधिकारिक इंस्टाग्राम हैंडल पर साझा किया गया है। इस छवि में सर्पिल आकाशगंगाओं का एक समूह गुलाब के समान एक आकृति बना हुआ बना रहा है और आकाशगंगा में बनी इस संरचना, यह संरचना लगभग 300 मिलियन प्रकाश वर्ष दूर एक एंड्रोमेडा तारामंडल में स्थित है। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अगले और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न पर कि फैक्ट यानी कि एफ ए सी टी विद्रोही समूह जिसे अभी हाल ही में खबरों में देखा गया किस देश से जुड़ा है? दक्षिण सूडान, लीबिया, चाड या सोमालिया? तो इसका आंसर होगा चाड। तो अभी मैंने पिछले एक वीडियो में आप लोगों के साथ डिस्कस किया था कि चाड के राष्ट्रपति इद्रिस डेबी का अभी निधन हो गया। उनके निधन का कारण क्या था कि इन विद्रोहियों के खिलाफ वे लड़ाई लड़ रहे थे, युद्ध कर रहे थे, युद्ध में थे और जिसकी वजह से उनकी मृत्यु इस फाइट में हो गई। तो 2016 में fighters of the front for change and concord और इन चार्ड विद्रोही समूह का एक संगठन बनाया गया था। कौन सा? Fighters of the front for change and concord in Chad. ये एक विद्रोही समूह है जो कि किस देश से जुड़ा हुआ है? चाड से जुड़ा हुआ है, चाड से जुड़ा हुआ है। तो अक्सर ये प्रश्न पूछ लिया जाता है अलग अलग देशों के विद्रोही समूहों के बारे में पूछ लिया जाता है कि ये किस देश से जुड़ा हुआ है। तो इसी के साथ ही चलते हैं अपने वीडियो के अगले और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न पर कि राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है। तो ऑप्शन है तेईस अप्रैल, चौबीस अप्रैल, पच्चीस अप्रैल या छब्बीस अप्रैल। तो इसका आंसर होगा चौबीस अप्रैल। तो प्रत्येक वर्ष पंचायती राज दिवस चौबीस अप्रैल को मनाया जाता है और यह स्थानीय प्रशासन में पंचायतों के महत्व को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है और इस दिन को पहली बार 2010 में मनाया गया था और इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वामित्व योजना का शुभारंभ करेंगे, उसका उद्घाटन करेंगे। स्वामित्व योजना के बारे में मैंने पिछली current affairs की वीडियो में लगातार डिस्कस किया हुआ है कि ये एक मानचित्रण तैयार करना है किसका, ग्रामीण क्षेत्र में जो भूमि है, ज़मीन है, उसका मानचित्रण तैयार करने की योजना है और ग्रामीणों को उसका स्वामित्व देने की ये योजना है। तो स्वामित्व योजना का संबंध ग्रामीण क्षेत्र से है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज यानी कि चौबीस अप्रैल में इसका उद्घाटन करेंगे। तो इसके साथ ही प्रधानमंत्री इस दिवस के अवसर पर यानी कि जो 24 अप्रैल है, पंचायत, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस है, इसके अवसर पर, पर राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2021 भी प्रदान करेंगे। यानी राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2021 किस दिन प्रदान किया जाएगा? 24 अप्रैल को, यानी कि आज के दिन प्रदान किया जाएगा। तो इसी के साथ चलते हैं, देखते हैं कि जो चौबीसवां संविधान संशोधन है या 24 अप्रैल को क्या हुआ था जिसकी वजह से हम राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाते हैं, माफ़ कीजिएगा। तो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को राष्ट्रपति ने पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्रदान करने के लिए तिहत्तरवें संविधान संशोधन विधेयक जो था उसको अधिनियम में परिवर्तित किया, यानी कि उसको स्वीकृति दी, उन्नीस सौ बानवे को स्वीकृति प्रदान की। और 23 अप्रैल कब किया था ये? 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को किया था। उसके बाद से इसे संपूर्ण देश में लागू किया गया। इसी वजह से 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि तिहत्तरवें संविधान संशोधन विधेयक उन्नीस सौ बानवे को राष्ट्रपति द्वारा स्वीकृति दी गई और इसे अधिनियम के रूप में परिवर्तित किया गया। किस डेट में? 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे ने पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया और इस संशोधन ने संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा और संविधान के भाग 9 में अनुच्छेद 243 से 243 ओ तक पंचायतों के संबंध में प्रावधान किए। संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में जिसमें पंचायती राज व्यवस्था है वो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से आया, जिसमें पंचायतों को लेकर उनतीस विषय शामिल हैं कि पंचायतें जो हैं उस पर अपने निर्णय ले सकती हैं, अपने संबंध में कार्य कर सकती हैं। इसके अलावा अगर देखा जाए तो पंचायतों के लिए जो पायलट प्रोजेक्ट पहली बार या कहीं पर चलाया गया था या पहली बार कहीं पर पायलट या पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया गया था तो राजस्थान के नागौर जिले में किया गया था उन्नीस सौ उनसठ में दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में पहली बार इसको लागू किया गया था। इस इसके अलावा देखा जाए तो जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन है, ये भारत में पंचायती राज व्यवस्था को त्रिस्तरीय प्रणाली में बांटता है, जिसमें ग्राम स्तर पर पंचायत, मध्यवर्ती स्तर पर पंचायत समिति और जिला स्तर पर जिला परिषद के रूप में जाना जाता है। तो इसी के साथ ही चलते हैं वीडियो के अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता रिपोर्ट 2021 किसके द्वारा जारी की गई? तो ऑप्शन है अमेरिका धार्मिक स्वतंत्रता आयोग, यूनेस्को, संयुक्त राष्ट्र स्वतंत्रता आयोग या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा अमेरिका धार्मिक स्वतंत्रता आयोग। तो अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता आयोग की वर्ष 2021 की वार्षिक रिपोर्ट में भारत को दूसरे वर्ष भी यानी कि 2020 में भी धार्मिक स्वतंत्रता का सर्वाधिक उल्लंघन करने के लिए कंट्रीज़ ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न यानी कि प्रमुख चिंता वाले देशों की श्रेणी में सूचीबद्ध किया है। और इसने अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्र इसे जो है या ये जो संगठन है या आयोग है, यह अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठानवे के तहत स्थापित एक स्वतंत्र द्विदलीय अमेरिकी संघीय आयोग है। और यह संगठन अंतर्राष्ट्रीय मानकों के आधार पर वैश्विक स्तर पर धार्मिक स्वतंत्रता के उल्लंघन की निगरानी करता है। और इसके अलावा 2021 की वार्षिक रिपोर्ट कैलेंडर वर्ष 2020 के दौरान 26 देशों में धार्मिक स्वतंत्रता के उल्लंघन और उनकी प्रगति का आकलन करती है तथा अमेरिकी नीति के लिए स्वतंत्र सिफारिशें भी करती है। इसका मुख्यालय कहाँ है? वॉशिंगटन डीसी में है। इसी प्रकार अगर देखा जाए तो भारतीय संविधान में कुछ स्वतंत्रता यानी धार्मिक स्वतंत्रता को लेकर कुछ प्रावधान किए गए हैं। तो जो भारतीय संविधान में अनुच्छेद 25 से 28 तक धार्मिक स्वतंत्रता को लेकर मौलिक अधिकार के रूप में उल्लेख किया गया है। तो अनुच्छेद 25 जो है अंतःकरण की स्वतंत्रता एवं धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण करने और प्रचार करने की स्वतंत्रता देता है। इसी प्रकार अनुच्छेद 26 जो है धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता देता है। अनुच्छेद 27 किसी विशिष्ट धर्म की अभिवृद्धि हेतु करों के संदाय को लेकर स्वतंत्रता का प्रावधान करता है। तो वहीं अनुच्छेद 28 कुछ विशिष्ट शैक्षिक संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने को लेकर स्वतंत्रता का प्रावधान करता है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 29 से 30 में अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा के संबंध में भी प्रावधान किए गए हैं। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो के अगले प्रश्न पर, जो कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि विश्व पशु पशु चिकित्सा दिवस कब मनाया जाता है? 21 अप्रैल, 22 अप्रैल, 23 अप्रैल या 24 अप्रैल? तो इसका आंसर होगा 24 अप्रैल। तो विश्व पशु पशु चिकित्सा दिवस हर साल जो है अप्रैल के चौथे शनिवार को मनाया जाता है और इस बार 2021 में जो मनाया गया वो कब मनाया गया? 24 अप्रैल को, 24 अप्रैल 2021 में मनाया जा रहा है। तो ये कब मनाया जाता है? हर साल अप्रैल के चौथे शनिवार को मनाया जाता है। तो विश्व इसका जो विषय रहा इस बार वो क्या रहा? कोविड नाइन्टीन संकट पर पशु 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 चिकित्सा प्रतिक्रिया। तो veterinarian response to the COVID nineteen crisis इसका जो है एक थीम रहा है। थीम क्या रहा है? 2000 कोविड नाइन्टीन संकट पर पशु चिकित्सा प्रतिक्रिया। तो इस दिन की शुरुआत विश्व पशु चिकित्सा संघ द्वारा जानवरों और समाज के स्वास्थ्य के लिए पशु चिकित्सकों के योगदान का जश्न मनाने के लिए सन 2000 में किया गया था। तो इसी के साथ ही चलते हैं वीडियो के अगले और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न पर कि हाल ही में नासा ने किस ग्रह पर ऑक्सीजन का निर्माण किया है। तो ऑप्शन है शुक्र, मंगल, शनि या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा मंगल। तो हाल ही में नासा ने एक प्रयोग के दौरान मंगल ग्रह पर ऑक्सीजन का निर्माण किया है। मंगल ग्रह पर छियानवे प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा है। किसकी मात्रा है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा है। तो नासा ने कार्बन डाइऑक्साइड से ऑक्सीजन को अलग करके मंगल के वायुमंडल में ऑक्सीजन का निर्माण किया है। इस प्रकार अगर मंगल के आकार और स्थिति को देखा जाए तो मंगल सूर्य से चौथे स्थान पर स्थित ग्रह है और ये सौर मंडल का दूसरा सबसे छोटा ग्रह है और इसके साथ ही इसे लाल ग्रह कहा जाता है। यह मंगल ग्रह का आकार जो है पृथ्वी का लगभग आधा है। मंगल ग्रह का आकार पृथ्वी का लगभग आधा आकार है। मंगल का अगर पृथ्वी से समानता देखी जाए तो मंगल जो है सूर्य की परिक्रमा करता है और यह है चौबीस दशमलव छः घंटे में एक चक्कर पूरा करता है। कौन? मंगल, जो कि पृथ्वी एक दिन जो है तेईस दशमलव लगभग तेईस दशमलव नौ घंटे में करती है। तो लगभग समान सा रहता है पृथ्वी और मंगल का परिक्रमा किसके? अपने चक्कर, अपने अक्ष पर चक्कर लगाने का। तो मंगल और सूर्य, मंगल जो है सूर्य की परिक्रमा करता है और एक चक्कर जो पूरा करने में अपने लगभग चौबीस घंटे चौबीस दशमलव छः घंटे का समय लेता है एक चक्कर अपने अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में। उसी तरीके से जो है पृथ्वी भी अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने पर तेईस दशमलव नौ घंटे का का समान जो है समय लेती है। तो मंगल का जो अक्षीय झुकाव है 25 डिग्री है और पृथ्वी का लगभग समान है, जो कि पृथ्वी का अक्षीय झुकाव कितना है? साढ़े तेईस डिग्री है। पृथ्वी का अक्षीय झुकाव कितना है? साढ़े तेईस डिग्री है, यानी कि तेईस दशमलव पाँच डिग्री इसका झुकाव है। किसका? पृथ्वी का झुकाव है। और मंगल का कितना है? 25 डिग्री अक्षीय झुकाव है, अपने अक्ष पर झुकाव है। तो पृथ्वी की तरह मंगल ग्रह भी जो है अलग-अलग मौसम, मंगल ग्रह पर भी अलग-अलग मौसम पाए जाते हैं, लेकिन वे पृथ्वी के मौसम की तुलना में लंबी अवधि के होते हैं, क्योंकि मंगल जो है सूर्य की परिक्रमा करने में अधिक समय लेता है, क्योंकि वह पृथ्वी की तुलना में आ, जो है अलग है, सूर्य से थोड़ा दूर है। पृथ्वी की तुलना में क्या है? सूर्य से दूर है। कौन? मंगल। तो इसी के साथ ही हम देखते हैं कि जो मंगल के दिनों हैं, दिन हैं, उनको क्या कहते हैं? सोलर डे कहा जाता है और संक्षिप्त रूप में इसे सोल्स कहा जाता है। मंगल के दो छोटे उपग्रह हैं, फोबोस और डिमोस। मंगल के ग्रह उपग्रह क्या है? फोबोस और डिमोस। और पृथ्वी का एक उपग्रह है कौन सा? चंद्रमा। तो पृथ्वी का एक उपग्रह कौन सा है? चंद्रमा है, और जिसे मून कहते हैं, और मंगल के दो उपग्रह हैं जिसे फोबोस और डिमोस कहते हैं। इसी तरीके से देखा जाए तो भारत के कुछ मंगल, एक मंगल मिशन रहा है जिसे मॉम कहते हैं, मार्स ऑर्बिटर मिशन कहते हैं, या मंगलयान के रूप में जाना जाता है। तो मंगलयान नवंबर 2013 में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के द्वारा आंध्र प्रदेश के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया था। यह P S L V C twenty five rocket द्वारा मंगल ग्रह की सतह और खनिज संरचना के अध्ययन के साथ साथ मीथेन मीथेन जो कि मंगल पर जीवन का एक संकेतक है कि खोज करने के उद्देश्य से लॉन्च किया गया था। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अगले और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न पर कि नैसकॉम की पहली महिला अध्यक्ष कौन बने? रेखा एम मेनन, सुनीता अय्यर, राधा चौधरी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा रेखा एम मेनन। तो एक्सेंचर इंडिया की चेयरपर्सन रेखा एम मेनन को National Association of Software and Services Companies यानी कि नैसकॉम की चेयरपर्सन नियुक्त किया गया, जो सॉफ्टवेयर लॉबी ग्रुप के 30 साल के इतिहास में शीर्ष पद प्राप्त करने वाली पहली महिला बन गई हैं। और यह नैसकॉम की चेयरपर्सन के रूप में इन्फोसिस के मुख्य परिचालक अधिकारी you we Praveen Rao की जगह लेंगी। तो टीसीएस के अध्यक्ष कृष्णन रामानुजन इसके उपाध्यक्ष होंगे अभी नैसकॉम के। नैसकॉम का मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में है। और नैसकॉम की स्थापना जो है 1 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे में की गई थी। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे 10 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न, और ये हमारे आपके सामने है वीडियो के अंत में पूछा जाने वाला प्रश्न, जिसका उत्तर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा कि अम्बोली जैव विविधता विरासत स्थल किस राज्य में है। ये प्रश्न मैंने आ, कमेंट में इसलिए डालने को बोला है, इसका आंसर मैंने इसलिए डालने को बोला है क्योंकि ये मैं आप लोगों से पीछे आ, आपको current affairs में आंसर इसका बता चुका हूँ और इस पर डिस्कस भी कर चुका हूँ, क्योंकि इसे जो है आ, एक विरासत स्थल के रूप में अभी हाल ही में घोषित किया गया था और ये किस राज्य में स्थित है इसका उत्तर आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। और ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के बीच और लाइक करना ना भूलें। जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद।